बूंदी के जिला एवं सत्र नयधीश ने हिंडौली थानक शेत्र के डगारिया में एक साल पहले की गई हत्या के मामले में दो आरूपियों को आजीवन कारवास की सजा सुनाई है बदमाशों ने पुरानी रंजिश को लेकर लोहे और सरीयों से 80 साल के विवाहिता पूरन कौर पर प्राण घातक हमला कर हत्या कर दी थी जिला एवं सत्र नयदीश ने मंगलवार को एहम फैसला सुनाते हुए आरूपी सुर्जीत सिंग और गुरू दयाल सिंग को उम्रकैत की सजा सुना दी है और साथी अलग-अलग धाराओं में 60,000 रुपेव का जुर्माना अदा करने के भी निर्देश दिये हैं फर्यादी के वकील सुनील कुमार शर्मा ने बताया कि हत्या पर डीजे कोट ने फैसला सुनाया है और इस मामले में 31 दस्ता वेजो का फैसला सुनाया है जबकि कोट में हत्या मामले में 17 गवा पेश किये गए